Hello friends, my name is Vaibhav Agrawal and once again welcome back to our YouTube channel Study Material. Friends, आज के इस video में अपन बात करने वाले हैं regarding the Mastercard interview experience. Friends, जो भी यहाँ पर मैं डिटेल आपको बताने वाला हूँ वो बिल्कुल एक्यूरेट रहेगी, क्योंकि जो भी डिटेल मैंने यहाँ पर ली हुई है वो मेरे फ्रेंड से ली हुई है। उसने मास्टर कार्ड को ज्वाइन किया था इन 2020-21, तो जो भी डिटेल है वो मैंने उससे ही ली है, उसका ही पूरा एक्सपीरियंस मैं यहाँ पर शेयर करने वाला हूँ। और साथ ही साथ अपन उसके बारे में पूरी डिटेल देखेंगे, लाइक कि उसकी प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन कौन सी थी, उसने कहाँ से अप्लाई किया, और फिर उसके बाद अपन देखेंगे हर एक प्रोसेस के बारे में, हर एक इंटरव्यू राउंड के बारे में, लाइक कि कितने राउंड से मास्टर कार्ड में उनकी डिटेलिंग क्या थी, कहाँ से आप पढ़ सकते हैं, हर एक चीज़ डिटेल में यहाँ पर अपन कवर करने वाले हैं। Okay friends, without wasting time let's start this video. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले अपन बात कर रहे हैं MasterCard Interview experience की। तो यहाँ पर अपन देखने वाले हैं all about the interview process and the interview questions. Interview process क्या क्या थी, कहाँ से उसने अप्लाई किया और उसके क्वेश्चन क्या क्या थे। ओके, तो अपन आगे चलते हैं और देख लेते हैं टॉपिक अपन कौन कौन से यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो बेसिक इंट्रोडक्शन देखेंगे, basic introduction of my friend कि उसकी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशन कहाँ से उसने अप्लाई किया वगैरह वगैरह, ठीक है। और total number of interview rounds की वगैरह भी बात करेंगे, टोटल नंबर ऑफ राउंड्स कितने हुए थे, डिटेलिंग भी अपन देखेंगे हर एक राउंड की। और लास्ट में एक मैं एक प्रो टिप बताऊंगा जो मेरे ख्याल से आपके लिए यूज़फुल हो सकती है, आप या फिर मास्टर कार्ड का इंटरव्यू दे रहे हो या फिर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का आप देने जा रहे हो। तो सबसे पहले यहाँ पर बेसिक इंट्रोडक्शन की बात कर लेते हैं। जो मेरा फ्रेंड है, तो नाम मैं यहाँ पर डिस्क्लोज नहीं कर सकता हूँ उसका, उसने नाम <laughs> मना कर दिया था लेने से कि नाम डिस्क्लोज मत करना, मैंने ठीक है। तो बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग उसने किया हुआ है, ईसी ब्रांच से था, और जो कॉलेज था उसका फ्रेंड्स वो था एल एन सिटी भोपाल, जहाँ से मैं भी पास आउट हूँ, 2019 बैच पास आउट। टी सी एस उसने ज्वाइन किया था as a fresher first company, तो वहाँ पे समथिंग टू एंड हाफ ईयर्स उसने वहाँ पर काम किया। और मास्टर कार्ड जैसा मैंने बताया 2021 में उसने ज्वाइन किया था, तो सितंबर 2021 में उसने मास्टर कार्ड को ज्वाइन किया था। तो ये जो video है मैं अभी 2023 एंड दिसंबर में इसको रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो जो डेटा है वो 2021 के हिसाब से है, लेकिन जो मैंने उससे अभी फिर से मैंने कनेक्ट किया था, मतलब कि प्रोसेस क्या चेंज हुई है, तो उसने बताया प्रोसेस बिल्कुल सेम है, बट लेवल ऑफ इंटरव्यू थोड़ा बहुत इधर उधर वेरी कर सकते हैं, क्वेश्चंस थोड़ी बहुत इधर उधर वेरी कर सकते हैं आज के सिनेरियो के हिसाब से। लेकिन इसमें जो क्वेश्चन उससे पूछे गए, जो भी राउंड्स उसके हुए, वो यहाँ पर मैं अपन कवर करने वाले हैं। टेक्नोलॉजी स्टैक की बात करेंगे, उसकी टेक्नोलॉजी स्टैक थी Java, Spring, Spring Boot, SQL and APIs वगैरह। बात कर लेते हैं फ्रेंड्स उसने अप्लाई कहाँ से किया, तो उसने कहीं से अप्लाई नहीं किया, सीधा उसको उसकी जो प्रोफाइल पिक हो गई थी नौकरी डॉट कॉम से, और उसको डायरेक्टली वहाँ पे कॉल आ गया that are you looking for a change, और वहाँ से उसका कॉन्वर्सेशन, बेसिक कॉन्वर्सेशन रहा वहाँ पे रिक्रूटमेंट टीम के थ्रू। और बात करते हैं total number of interview rounds की, तो टोटल 4 राउंड्स थे, अपन एक एक करके सारे राउंड्स देखेंगे और साथ ही साथ उनकी डिटेलिंग भी यहाँ पर कवर करने वाले हैं।
फर्स्ट राउंड की बात कर लेते हैं फ्रेंड। फर्स्ट राउंड है असेसमेंट टेस्ट और ये उसने मुझे बताया कि असेसमेंट टेस्ट मैंडेटरी नहीं है, हो सकता है कि आपके केस में हो, हो सकता कि ना हो, डिपेंड करता है आपके प्रोजेक्ट के ऊपर। तो प्रोजेक्ट स्पेसिफिक भी कई बार असेसमेंट होते हैं। तो जनरली अगर आपकी जावा प्रोफाइल है, अगर आप डेवलपमेंट में जाते हैं तो जनरली आपका एक असेसमेंट टेस्ट होता है जिसमें आपकी रीजनिंग एबिलिटी, आपका एप्टीट्यूड वगैरह थोड़ा बहुत चेक किया जाता है। तो यहाँ पर असेसमेंट टेस्ट हुआ था उसका, एमसीक्यू क्वेश्चन थे इसमें जावा से, टेक्निकल क्वेश्चन थे और लाइक कि कोई कोड दे दिया कि इसका आउटपुट क्या हो सकता है, ए बी सी कुछ भी हो सकता है, राइट। कुछ बेसिक जो थ्योरेटिकल एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस हो सकते हैं वो भी यहाँ पर थे। साथ ही साथ स्प्रिंग बूट से भी एमसीक्यू क्वेश्चन थे यहाँ पे, डिजाइन पैटर्न रिलेटेड क्वेश्चन थे। ओवरऑल लेवल की अगर बात करें फ्रेंड्स, डिफिकल्टी लेवल क्या था, एवरेज टू हार्ड था। क्वेश्चन मतलब इतने ज़्यादा ईजी नहीं थे कि डायरेक्ट आपने रीड आउट किया क्वेश्चन आप आंसर कर पाएंगे, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाने की वहाँ पर ज़रूरत पड़ेगी। फ्रेंड्स आगे चलते हैं नेक्स्ट राउंड की ओर। सेकंड राउंड की यहाँ पर बात कर लेते हैं। सेकंड राउंड क्या था और उसकी डिटेलिंग यहाँ पर देख लेते हैं। सेकंड राउंड था फ्रेंड्स टेक्निकल इंटरव्यू राउंड और इसमें क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आए थे। क्वेश्चन थे इसमें जावा से, स्प्रिंग स्प्रिंग बूट से, डेटाबेस से रिलेटेड क्वेश्चन थे, लाइक डेटाबेस की कुछ क्वेरी पूछ ली, हैविंग क्लॉज वगैरह पूछ लिया, नेस्टेड क्वेरीज पूछ ली, या फिर डेटाबेस को आप कनेक्ट कैसे करते हो, अपना जो बैकएंड आप जावा में लिख रहे हो राइट, तो उसको डेटाबेस से कैसे कनेक्ट करेंगे और डेटा आप फ्रंट एंड में कैसे क्या फ्लो होगा, मतलब उससे रिलेटेड भी यहाँ पर क्वेश्चन उससे पूछे गए थे। सैम्पल इनपुट आउटपुट क्वेश्चंस दिए गए थे, कोई input output related questions like कोई आपको कोड दे दिया तो इसका इनपुट अगर इसमें ये डालेंगे तो इसका आउटपुट क्या हो सकता है, या फिर इनपुट उन्होंने बता दिया तो आउटपुट क्या हो सकता है। कोडिंग क्वेश्चंस पूछे गए थे by implementing Java eight feature. Java eight feature उससे पूछा गया था टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, तो हो सकता है अभी जावा एट के अलावा जावा इलेवन या फिर कोई और जो अपग्रेडेड वर्जन है जो काफ़ी डिमांडिंग है तो उससे रिलेटेड भी आपसे फीचर यहाँ पर पूछे जा सकते हैं, लेकिन टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में उससे जावा एट से रिलेटेड फीचर के ऊपर ही कोड करना था उसको। इंटरफेस के ऊपर क्वेश्चन थे, प्रोजेक्ट्स रिलेटेड क्वेश्चन थे और प्रोजेक्ट रिलेटेड क्वेश्चन फ्रेंड्स मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि प्रोजेक्ट्स के ऊपर क्वेश्चंस होते ही होते हैं, चाहे आप एज ए फ्रेशर्स इंटरव्यू दे रहे हो या फिर आप as a experience guy interview दे रहे हो, तो प्रोजेक्ट के ऊपर आपकी कमांड पूरी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि अगर आप कॉलेज में अभी और आपने फ्रंट एंड के ऊपर काम किया है तो आपको केवल फ्रंट एंड आता है, आपको दोनों चीज़ें आनी चाहिए, फ्रंट एंड बैक एंड और मिडिल वेयर में जो भी आप डेटाबेस वगैरह जो भी आप यूज़ कर रहे हैं वो सारी चीज़ें आपको डिटेलिंग इन एंड आउट आपको एवरीथिंग पता होना चाहिए। अगर आपको डिटेलिंग नहीं आती आपके दूसरे पार्ट की जो आपने नहीं किया, लेकिन एटलीस्ट उसका आपको फ्लो पता होना चाहिए, कैसे क्या चीज़ें काम कर रही हैं, कौन कौन सी उसमें टेक्नोलॉजी यूज़ हुई है। सेम अप्लाई होता है अगर आप एक्सपीरियंस कैंडिडेट हैं तो उसके बारे में भी आपको प्रोजेक्ट में अगर आप काम कर रहे हो किसी पर्टिकुलर कंपनी में, किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में, तो उसके बारे में आपको at least end to end flow पता होना चाहिए। हो सकता है कि आप सपोर्ट में काम नहीं कर रहे हैं, आप केवल टेक्निकल गए हैं, टेस्टिंग में काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन क्या क्या चीज़ें होती हैं उसमें पूरा प्रोजेक्ट का इन एंड आउट वो लोग आपसे पूछ सकते हैं, तो हर एक चीज़ आपको वहाँ पर पता होनी चाहिए।
Questions on micro services, micro services से रिलेटेड क्वेश्चन थे। आठ से दस थ्योरेटिकल क्वेश्चन यहाँ पर उससे पूछे गए थे टेक्निकल इंटरव्यू में। टेक्निकल इंटरव्यू लेवल की बात करेंगे फ्रेंड्स, डिफिकल्टी लेवल था एवरेज टू हार्ड। तो यहाँ पर टेक्निकल इंटरव्यू भी आपका इतना ही ज़्यादा ईजी होने वाला नहीं है, लेकिन इतना ज़्यादा हार्ड भी नहीं था टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, लेकिन आप कह सकते हैं एवरेज टू हार्ड था। तो friend this was all about second round. अपन आगे चलते हैं और थर्ड राउंड के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो थर्ड राउंड था फ्रेंड्स यहाँ पर techno managerial round. Techno managerial round नाम से आप पता लगा सकते हैं कि इसमें कुछ टेक्निकल क्वेश्चंस रहे होंगे, साथ ही साथ कुछ मैनेजमेंट से रिलेटेड या फिर एचआर रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चंस यहाँ पर हो सकते हैं। तो पहला ही क्वेश्चन यहाँ पर उससे सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन पूछा गया था। सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन कुछ भी हो सकते हैं, लाइक कुछ भी आपको ऐसी हाइपोथेटिकल सिचुएशन दे दी जाए और उसमें आपसे पूछा जाए कि आपका डिसीजन क्या होगा या आप उस पर्टिकुलर सिचुएशन को आप कैसे क्या हैंडल करेंगे। तो मैं ऐसे कई बार एग्जांपल दे चुका हूँ अपने वीडियोज़ में, तो और आपको भी पता होगा, मुझे ज़्यादा बताने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सम टेक्निकल क्वेश्चंस, यहाँ पर कुछ टेक्निकल क्वेश्चंस भी थे, लाइक आपको नाम से ही पता चल रहा है टेक्नो मैनेजरियल राउंड था, तो कुछ टेक्निकल क्वेश्चंस थे, scenario based questions, managerial round related questions भी यहाँ पर थे। सी आई सी डी कमांड्स यहाँ पर आपको बताने थे, मतलब कंटिन्यूस इंटीग्रेशन, कंटिन्यूस डेवलपमेंट क्या होता है, ये वाला फीचर आपको यहाँ पर बताना था। मुझे इसके बारे में ज़्यादा पता नहीं है, सॉरी, ठीक है। How to handle the pressure situation, ये अगेन मैनेजरियल राउंड क्वेश्चन हो गया। तो प्रेशर सिचुएशन वगैरह हो सकती है, लाइक कि आप, आप अभी काम कर रहे हो और प्रोजेक्ट की डेडलाइन आने वाली है एक हफ्ते में, और आपको लगता है कि जो पर्टिकुलर काम आपको असाइन हुआ है आपकी टीम पे आप कर रहे हो, आप टीम लीड हो, और वो एक हफ्ते में तो नहीं हो सकता है कैसे भी करके, तो आप उन सिचुएशंस को कैसे क्या हैंडल करोगे, मैनेजर से आप कैसे कम्युनिकेट करोगे, या फिर क्लाइंट को कैसे क्या आप कम्युनिकेट करोगे कि मतलब आपको टाइमलाइन अगर बढ़वानी है या फिर जो भी है, तो इन सिचुएशंस को आप कैसे क्या हैंडल करोगे। Project work related scenario based question, तो प्रोजेक्ट के ऊपर भी कुछ सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, लाइक कि कोई आप कोड के ऊपर काम कर रहे हो और आपने डेवलपमेंट एनवायरनमेंट में अच्छे से कर लिया, उसका एस I T हो गया, उसका यू ई टी सब कुछ हो गया और प्रोडक्शन में जा रहा है, फट गया कोड, तो हो सकता है कि प्रोडक्शन में कोड फट जाए, तो उन चीज़ों को आप कैसे क्या हैंडल करोगे। ये एक मैंने एग्जाम्पल दिया, कुछ भी क्वेश्चन यहाँ पर हो सकता है रिलेटेड टू द प्रोजेक्ट, ठीक है। सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन कुछ भी हो सकते हैं। बिग चैलेंज आपको बताना था जो आपके लाइफ में अभी तक आया है, जो आपने फेस किया और उसको आपने कैसे ओवरकम किया। तो जब भी ऐसे वाले आंसर आप दो तो थोड़ा सोच समझ के दो क्या आप आंसर करने वाले हो, और मतलब वो अच्छा ही होना चाहिए मेरे ख्याल से, ऐसा नहीं कि आप कुछ भी यहाँ पर उठा के बोलते रहो मेरे ख्याल से। स्ट्रेंथ एंड वीकनेस आपकी क्या है, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के ऊपर भी उससे क्वेश्चन हुआ था। तो स्ट्रेंथ एंड वीकनेस आपको अगेन मैं कहूँगा बहुत ही ज़्यादा स्पेसिफिक होकर आंसर इसके देने पड़ते हैं। कई बार क्या होता है कि आप वीकनेस के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करते कि आपको वीकनेस यहाँ पर क्या बोलनी है, और केवल एक वीकनेस आप गलत बताएंगे तो उसकी वजह से आपका पूरा इंटरव्यू रिजेक्ट हो सकता है, आप, आपकी जो प्रोफाइल है यहाँ पर जो सिलेक्ट होने वाली होगी वो भी रिजेक्ट यहाँ पर हो सकती है। तो फ्रेंड्स स्ट्रेंथ एंड वीकनेस से रिलेटेड या फिर और एच आर रिलेटेड क्वेश्चन या फिर मैनेजर राउंड रिलेटेड क्वेश्चंस क्या क्या हो सकते हैं, उनके रिगार्डिंग ऑलरेडी हमारे चैनल के ऊपर वीडियोस डली हुई है। कैंपस प्लेसमेंट सीरीज़ करके एक प्लेलिस्ट है, आप उसमें जाएंगे तो आपको सारी वीडियोस उससे रिलेटेड वहाँ पर मिल जाएंगी, आप उन क्वेश्चंस को चेक कर सकते हैं, उन वीडियोस को आप चेक कर सकते हैं, और मेरे ख्याल से उन वाली वीडियोस से आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिलेगी।
फ्रेंड्स ओवरऑल लेवल की बात कर लेते हैं। थर्ड राउंड का लेवल क्या था यहाँ पे, ईजी टू एवरेज लेवल था। यहाँ पर कोई ज़्यादा टेक्निकल क्वेश्चंस नहीं थे, केवल आपको सिनेरियो वाइज क्वेश्चंस के अराउंड प्ले करना था यहाँ पे। फोर्थ राउंड की बात कर लेते हैं friend, fourth and the last round. तो फोर्थ राउंड था यहाँ पर H R round. H R round में कॉमन एच आर क्वेश्चन होते हैं। इसके रिगार्डिंग भी वीडियो आपको हमारे कैंपस प्लेसमेंट सीरीज जो प्लेलिस्ट है उसके अंदर आपको मिल जाएगी। क्या उनके क्वेश्चंस हो सकते हैं, क्या उनके आंसर आपको देने चाहिए, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। सैलरी डिस्कशन डेफिनेटली यहाँ पर होता ही है एचआर में, तो वो सैलरी नेगोशिएशन वगैरह आप यहाँ पर कर सकते हैं। और ओवरऑल लेवल की बात करेंगे फ्रेंड्स तो it was easy to average. Okay friends, आगे चलते हैं और प्रो टिप की यहाँ पर बात कर लेते हैं। फोकस ऑन योर स्ट्रेंथ, तो आपको हमेशा फोकस अपना अपनी स्ट्रेंथ के ऊपर रखनी है। Don't mention unnecessary things in your resume. तो रिज्यूमे आपका जो होना चाहिए वो शॉर्ट एंड स्वीट होना चाहिए, फालतू की बातें वहाँ पर लिखी नहीं होनी चाहिए। आपको जो चीज़ें आती नहीं अगर वो भी आप मेंशन कर दोगे और आपसे उसका आंसर नहीं बनेगा तो नेगेटिव इम्पैक्ट जाएगा उसका। तो be precise in your resume, वही मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ सेकंड पॉइंट में। Prepare very good for technical round. तो कोई भी इंटरव्यू देने से पहले आपको पहले उसके बारे में देख लेना चाहिए मेरे ख्याल से कि कितने क्या राउंड्स होते हैं, कितनी क्या प्रोसेस है, किस लेवल तक का उसके इंटरव्यू होते हैं। लाइक मास्टर कार्ड का आप देने जा रहे हो तो यहाँ पर मैंने पूरी डिटेलिंग आपको शेयर कर दी है, हर एक राउंड के बारे में डिटेलिंग शेयर कर दी है, उनका डिफिकल्टी लेवल शेयर कर दिया, साथ ही साथ क्वेश्चंस भी शेयर कर दिए। तो इनसे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपकी प्रिपरेशन कितनी क्या है। और इसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं, डेफिनेट सी बात है। तो उनकी प्रिपरेशन आपकी अच्छी होनी चाहिए और तभी आप उसमें अप्लाई करें, क्योंकि क्या होता है कई बार आपने किसी पर्टिकुलर कंपनी में अप्लाई कर दिया, आपने उसका इंटरव्यू दिया, आपकी प्रिपरेशन थी नहीं और आप वहाँ पर रिजेक्ट हो गए और वो कंपनी सपोज आपको अच्छी लगती थी, आप उसमें जाना चाहते थे, तो फिर आप एटलीस्ट छः महीने के लिए मेरे ख्याल से बाउंड हो जाएंगे। किसी किसी कंपनी में तो एक साल या फिर दो साल तक आप दोबारा से अप्लाई नहीं कर सकते। तो ये ऐसी सारी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। तो इसलिए यहाँ पर ये मैंने पॉइंट लिखा हुआ है, prepare very good for technical round. तो जो मेन फोकस होता है जो मैनेजर वगैरह का, जो भी रिक्रूटमेंट टीम होती है कंपनी की, वो फोकस करती है कि बंदे का टेक्निकल राउंड कैसा है, मतलब टेक्निकल कैसा है, और टेक्निकल अगर स्ट्रॉन्ग है तो आपके चांसेस वहाँ पर ज़्यादा बन जाते हैं आपके हायरिंग होने के। आपको वीक एरियाज़ के ऊपर भी अपने काम करना पड़ेगा। कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। कुछ सिनेरियो वाइज क्वेश्चंस के आपको आंसर्स आने चाहिए, उनके क्वेश्चंस भी आपके पास रेडी होने चाहिए कि अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो उसका आंसर क्या हो सकता है। तो ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं और मेरे ख्याल से वहाँ से डेफिनेटली आपको कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिलने वाली है। Project on which you have worked must be knowing detailing of this, meaning project experience must be good. तो प्रोजेक्ट के बारे में ऑलरेडी मैं मेंशन कर चुका हूँ कि अगर आप एज ए फ्रेशर्स हो या फिर एक्सपीरियंस कैंडिडेट हो तो प्रोजेक्ट के बारे में आपको हर एक चीज़ आनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपने कोई प्रोजेक्ट पे काम ही नहीं किया है और फालतू बोले जा रहे हो। अगर फालतू बोल भी रहे हो, अगर आपने काम भी नहीं किया तो एटलीस्ट आपको उसके बारे में नॉलेज होना चाहिए कि अगर कुछ भी आपने फेक प्रोजेक्ट यहाँ पर बना के बोल दिया है इंटरव्यू में, ठीक है, क्योंकि इंटरव्यूअर को तो नहीं बताना कि आपने प्रोजेक्ट पे एक्चुअल में काम किया है कि नहीं, लेकिन आपको आंसर उसके ऐसे करने हैं कि उसको लगे कि हाँ एक्चुअल में काम किया है, भले ही आपने काम ना किया हो। तो प्रोजेक्ट के बारे में हर एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए। और ऐसा भी नहीं कि आपने काम किया लेकिन आपको आता नहीं है, काम किया तो, तो आना ही चाहिए, और काम नहीं किया फिर भी आप रिज्यूम में लिख रहे हैं तो डेफिनेट सी बात है आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी उसके लिए, और उसके आंसर आपको ऐसे करने चाहिए ताकि इंटरव्यूअर को बिलीव हो जाए कि हाँ आपने प्रोजेक्ट किया हुआ है।
So friends, this was all about the Mastercard interview experience. I hope आपको इस video से कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिलेगी। और फ्रेंड्स, अगर आप भी हमारे साथ किसी पर्टिकुलर कंपनी का interview experience हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं on studymaterialteam@gmail.com। Okay friends, आज की video में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.